हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। यदि आप सरकारी स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं तो बिना परीक्षा के आप लोग शिक्षक बन सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय में दो राज्यों की vacancy को कवर करेंगे इस वीडियो में, जहां पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी की पोस्ट में अलग-अलग सब्जेक्ट की vacancy है। यदि आपका सब्जेक्ट है तो यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे तो कोई भी फीस आपको नहीं देनी होगी, ना ही परीक्षा है, केवल इंटरव्यू के बेस पर सिलेक्शन रहने वाला है। Hindi medium, English medium pass candidate बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं वो दोनों राज्यों की vacancy. तो सबसे पहली जो vacancy है केंद्रीय विद्यालय नंबर टू उदयपुर से, ये इसका जो है पूरा नोटिफिकेशन है छह पेजेस की। तो सारी चीजें हम कवर करेंगे। इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट आप लोगों को मिल जाएगा मेन वेबसाइट पर ही, जिसे आपको डाउनलोड करके फिल करना है। दूसरी vacancy है जो दूसरा राज्य की, केंद्रीय विद्यालय कानपुर कैंट उत्तर प्रदेश की ये vacancy है और इसमें जो है ये इसका जो है पूरा विज्ञापन रहा और साथ में ही एप्लीकेशन फॉर्म। तो चलिए सबसे पहले जो है हम देखेंगे जो केंद्रीय विद्यालय नंबर टू उदयपुर की vacancy है, कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है, किस पोस्ट में। तो केवल जो है इंटरव्यू रहेगा। इंटरव्यू की date जो है रहे यहाँ पर है तेईस और चौबीस फरवरी। पीजीटी स्नातकोत्तर शिक्षक के लिए सब्जेक्ट है अंग्रेजी, हिंदी, गणित, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, वाणिज्य। कॉमर्स वालों की भी बिल्कुल पीजीटी में vacancy है वाणिज्य और अर्थशास्त्र में। तो इसके लिए जो है यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता कही गई है कि मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपकी सब्जेक्ट में 50% मार्क्स के साथ में। आप जिस भी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, एक कैंडिडेट ने पूछा था कि अगर हिंदी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हिंदी के साथ साथ में संस्कृत जो है वो पढ़ी होनी चाहिए। यहाँ पर लिखा है कि पोस्ट ग्रेजुएशन आपकी हिंदी में है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा इन्होंने लिखा है या फिर संस्कृत एक विषय के रूप में हिंदी के साथ स्नातक स्तर पर आपने पढ़ा हो, ठीक है। ये दोनों ही अलग-अलग बात है, या तो पोस्ट ग्रेजुएट आप हिंदी में है या फिर संस्कृत सब्जेक्ट के रूप में और हिंदी उसके साथ में आपने ग्रेजुएशन लेवल पर पढ़ा है तो भी आप पीजीटी हिंदी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है पीजीटी जीव विज्ञान के लिए आप देखें काफी ऑप्शन है, जहां पर वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, जीवन विज्ञान, जैव विज्ञान, genetics, microbiology, biotechnology, molecular bio, plant physiology, ये सभी सब्जेक्ट हैं। तो इन्होंने लिखा है कि वनस्पति विज्ञान और जूलॉजी का अध्ययन आपने ग्रेजुएशन में किया हो तो आप ये जो भी सब्जेक्ट हैं इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से पीजीटी वाणिज्य और पीजीटी अर्थशास्त्र। पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में जो है वो बीएड भी जो है होना होगा, ठीक है। बीएड बिल्कुल कंपलसरी है, ये आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर जो है पीजीटी के लिए साढ़े आठ बजे से जो है यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। स्कूल पहुँचना होगा आप लोगों को, साढ़े आठ बजे तक पहुँच जाएँ। उसके बाद जो है इंटरव्यू दस बजे से स्टार्ट हो जाएँगे। पीजीटी में जो सब्जेक्ट अभी बताए गए हैं तो उसके लिए 23 फरवरी 2024 को रहेगा इंटरव्यू। अब देख लेते हैं टीजीटी में सब्जेक्ट है इंग्लिश, हिंदी, गणित, विज्ञान, सोशल साइंस और संस्कृत। तो यहाँ पर आप सभी जानते हैं कि 50% मार्क्स के साथ में आपने ग्रेजुएशन complete की हो और बीएड होना चाहिए, साथ में जो है आपका C TET paper two, C TET जो है केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा आपकी होनी चाहिए, ठीक है। एसएसटी के लिए यहाँ पर देखें इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और पॉलिटिकल साइंस, इसमें से जो है दो विषय आपके पढ़े हों जिसमें एक इतिहास या फिर एक भूगोल तो होना ही चाहिए। इसके लिए भी जो है 23 फरवरी 2024 को ही जो है इंटरव्यू रहेगा। तो टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए एक ही date को है। नेक्स्ट उसी दिन 23 फरवरी को प्राइमरी टीचर्स की भी जो है जो vacancy आई है उसका भी इंटरव्यू रहेगा। तो आपको क्या करना है कि जो एप्लीकेशन फॉर्मेट मैंने आप लोगों को दिखाया है इसे आप लोगों को डाउनलोड करके फिल करना है और स्कूल समय पर पहुँचना है। 23 फरवरी साढ़े आठ बजे आपको पहुँच जाना है, बस इतना ही करना है, कहीं भेजना नहीं है कुछ भी, फीस नहीं लग रही है। कंप्यूटर प्रशिक्षक के लिए जो है 50% मार्क्स के साथ में बीई या बीटेक, कंप्यूटर साइंस, बीसीए या एमसीए या फिर एमएससी आपने कर रखी है कंप्यूटर साइंस में, या फिर इलेक्ट्रॉनिक के साथ कर रखी है एमएससी, या बीएससी कंप्यूटर साइंस से किया है। अगर आपने इनमें से कुछ नहीं किया है तो पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा अगर कंप्यूटर में है आपका किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से, किसी भी विज्ञान विषय गणित में बैचलर मास्टर डिग्री, तो भी आप यहाँ पर बिल्कुल जा सकते हैं, ठीक है। और भी कई ऑप्शन है, जैसे पीजीडीसीए के साथ जो है किसी भी सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएट हैं आप, या फिर डीओईएसीसी से ओ लेवल का आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं कंप्यूटर के लिए। ये कंप्यूटर प्रशिक्षक जो है टीजीटी के लिए था। उसके बाद जो है पीजीटी में कंप्यूटर के लिए भी जो है vacancy है।
यहाँ पर जो है स्पोर्ट्स टीचर की vacancy है, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और हॉकी, जिसमें ग्रेजुएशन और साथ में आपके पास बीपीएड या एमपीएड आपके पास होना चाहिए। तो यहाँ पर जो है गेम्स के टीचर्स का जो इंटरव्यू रहेगा वो ध्यान में रखना है 24 फरवरी। योग प्रशिक्षक का 24 फरवरी को रहेगा। काउंसलर यानी परामर्श जो दाता है उनका 24 फरवरी को रहेगा। संगीत प्रशिक्षक का भी 24 फरवरी को है। स्पोकन इंग्लिश कोच, ये आप देख लें, अगर आप स्पोकन इंग्लिश कोच के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एक सब्जेक्ट के रूप में इंग्लिश आपने ग्रेजुएशन में पढ़ी हो और छह महीने से कम अवधि के पाठ्यक्रम कार्यक्रम को कवर करने वाला अंग्रेजी में डिग्री या डिप्लोमा आपने हासिल किया है। डॉक्टर की vacancy है, नर्स की vacancy है, विशेष शिक्षक की vacancy है। तो उसमें जो है आप लोगों के पास बारहवीं उत्तीर्ण और दो वर्षीय डीएड खास शिक्षा विकलांगता की किसी भी श्रेणी में या फिर ट्वेल्थ के साथ में स्पेशल में एक साल का डिप्लोमा, ठीक है। या फिर एक और कंडीशन है, समुदाय आधारित पुनर्वास में डिप्लोमा में छह महीने का सर्टिफिकेट कोर्स हो। तो ये 24 को ही जो है इंटरव्यू रहेगा स्पेशल एजुकेटर का। यहाँ पर जो है लिखा है साक्षात्कार का स्थान, इंटरव्यू आपका रहेगा, आपको पहुँचना होगा rajasthan में उदयपुर जिले में जाना होगा, गोवर्धन विलास, और स्कूल का नाम है केंद्रीय विद्यालय एकलिंगगढ़ कैंट, ठीक है। तो ये पूरी जानकारी रही और फॉर्म मैंने आप लोगों को दिखा दिया है, लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा। 23 और 24 फरवरी को इंटरव्यू रहेगा। ये फॉर्म है, इसे ही आप लोगों को डाउनलोड करके फिल करके ले जाना है। साथ में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी ले जाने हैं और साथ में फोटोकॉपी भी ले जानी है। ओरिजिनल जो है कहीं पर भी सबमिट नहीं कराना है, केवल दिखाने के लिए। नेक्स्ट जो vacancy है जो कि कानपुर कैंट की है, उसे हम कवर कर लेते हैं। इसमें किस सब्जेक्ट की vacancy है तो देखें, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स में बायोलॉजी, केमिस्ट्री, सोशियोलॉजी, हिस्ट्री और geography की vacancy है, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड चाहिए। पीजीटी कंप्यूटर साइंस की vacancy है, क्वालिफिकेशन वही है जो अभी हम देख चुके हैं। टीजीटी में science, English, Hindi, math, SST and Sanskrit की vacancy है, ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और साथ में सीटेट paper टू क्वालिफाई होना चाहिए। प्राइमरी टीचर्स की vacancy है यहाँ पर, क्वालिफिकेशन सेम है। यहाँ पर जो है सीटेट paper वन जो है आपका मांगा जाता है प्राइमरी टीचर्स के लिए। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की vacancy है। Next yoga teacher, sports coach में एथलेटिक, ताइक्वांडो, वॉलीबॉल और basketball, dance coach, doctor, counsellor, nurse, special educator teacher, इनकी vacancy है यहाँ पर कानपुर में, ठीक है। कहाँ है? उत्तर प्रदेश में।
तो बाकी जो है मैंने आप लोगों को बता दिया है कि जो क्वालिफिकेशन है वो केंद्रीय विद्यालय, सभी केंद्रीय विद्यालय में समान ही रहती है। सैलरी काफ़ी अच्छी देते हैं ये लोग। उम्र जो है यहाँ पर 18 से लेकर पैंसठ वर्ष है। सैलरी की अगर हम बात करें तो पीआरटी के लिए जो सैलरी रहती है वो 21,250 रहती है और उसके बाद जो है टीजीटी में 26,000 से अधिक रहती है, ठीक है। और पीजीटी के टीचर्स की जो है 26,750 यहाँ पर सैलरी रहती है। इसका जो है एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को बिल्कुल मिल जाएगा मेन वेबसाइट पर और इसे आप लोगों को ले जाना है स्कूल में। दोनों ही स्कूल की जो कंडीशन है कि आप लोगों को कहीं भेजना नहीं है, स्कूल जाना होगा। पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय कानपुर कैंट कानपुर, ठीक है, ये है उत्तर प्रदेश में। तो दोनों ही vacancy को आप ध्यान से देख लें। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है, लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा। काफी अच्छा जो है अनुभव रहता है केंद्रीय विद्यालय में काम करने का। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.